Welcome to LearningTube channel. अगर आप इस सीरीज़ को रेगुलर फॉलो करते हैं तो उम्मीद रखिए आपका मैथ का जो तैयारी होगा वो कभी वीक नहीं होगा ये, और इसमें आपको बूस्ट मिलेगा, क्योंकि इस इस सीरीज़ में जो रहता है वो हर रोज़ 25 से 30 क्वेश्चन आता है और ये जो क्वेश्चन आता है वो कोशिश रहता है कि हर एक चैप्टर का हो। तो आज अठारहवां सीरीज़ है, देखते हैं आज इस, इस अठारहवां सीरीज़ में क्वेश्चन क्या क्या है। पहला क्वेश्चन, आईपीएल मैचों में महेंद्र सिंह धोनी आठ मैच का एक निश्चित औसत स्कोर था, नौवें मैच में 100 रन बनाए और उनका औसत नौ रन बढ़ गया है। ये जो क्वेश्चन है आपको हार्ड क्वेश्चन सीरीज का फर्स्ट सीरीज में आपको वीडियो के प्लेलिस्ट में हार्ड क्वेश्चन के फर्स्ट सीरीज में आपको इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो अच्छे से बताया गया है, वहाँ से आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं। फिर, फिर भी देखते हैं इसमें कैसे बनता है। जो महेंद्र सिंह धोनी का जो है आठ मैच का एक निश्चित औसत स्कोर था, तो हम मान लेते हैं कि आठ मैच का जो आठ मैच का जो औसत था वो एक्स था। अगर आठ मैच का औसत एक्स था तो टोटल रन कितना हो जाएगा, eight x, total run eight x हो जाएगा। नौवें मैच में उसने एक सौ रन बनाया, अगर हम इसमें एक सौ रन ऐड कर देते हैं तो ये टोटल जो आ गया नौ मैच का रन आ गया। अगर हम इसको नौ से डिवाइड करते हैं तो ये नौ मैच का औसत आ गया। और नौ मैच का औसत के बारे में क्या बोला जा रहा है कि औसत में नौ का वृद्धि हो जाता है, यानी पहले एक्स औसत था, अब इसमें नौ का वृद्धि हो गया। तो यहाँ से हम लोग eight x plus one hundred और ये नौ उधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो equal to nine x plus इक्यासी। अब ये एट एक्स उधर जाएगा, इक्यासी इधर आएगा तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, उन्नीस, यानी एक्स बराबर कितना आ गया, उन्नीस आ गया। ठीक है, एक्स बराबर उन्नीस आ गया तो इसका मतलब आठ पारी तक का जो औसत था वो कितना आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा, क्योंकि आठ पारी तक का जो औसत हम लोग एक्स माने थे और एक्स का वैल्यू उन्नीस आया। लेकिन क्या बोला, उसका नया, उसके रनों का नया औसत क्या होगा, नया औसत में नौ का वृद्धि हो गया था, यानी जो नया औसत होगा वो उन्नीस प्लस नौ अट्ठाईस हो जाएगा। ये जो उन्नीस था वो आठ पारी तक का औसत था, लेकिन नया औसत पूछ रहा है, इसलिए इसका आंसर सी होगा। नेक्स्ट आते हैं, एक व्यक्ति किसी स्थान तक पैदल जाने और सवारी से वापस आने में छः घंटा तीस मिनट लेता है। यानी एक व्यक्ति क्या करता है, इधर से पैदल जाता है, यानी पैदल को पी मान लेते हैं, और इधर सवारी से आता है। जब पैदल जाता है और सवारी से आता है तब उसको कितना लगता है, छः घंटा तीस मिनट, छः घंटा तीस मिनट। यदि दोनों तरफ सवारी से जाता है तो उसे दो घंटा दस मिनट लगता है, यानी सवारी से गया और सवारी से आया तब उसको कितना लगता है, दो घंटा दस मिनट बच जाते हैं, सॉरी दो घंटा दस मिनट बच जाते हैं। यानी पहले छः घंटा तीस मिनट लगता था, अब अगर दो घंटा, पहले छः घंटा तीस मिनट लगता था, अब दो घंटा और दस मिनट का बचत हो रहा है, तो इसका मतलब कितना देर उसको लग रहा है, चार घंटा बीस मिनट लग रहा है। दो घंटा दस मिनट का बचत हो रहा है तो चार घंटा बीस मिनट लग रहा है। क्वेश्चन क्या है कि दोनों तरफ अगर पैदल जाता है तो उसे कितना समय लगेगा, यानी पैदल गया और पैदल आया तब उसको कितना समय लगेगा। यानी यहाँ पे ई एस प्लस एस को क्या लिख सकते हैं, टू एस, और ये पी प्लस पी को क्या लिख सकते हैं, टू पी। यानी टू एस का वैल्यू दिया गया है, पी प्लस एस का वैल्यू दिया गया है छः घंटा तीस मिनट, तो टू पी का वैल्यू निकालना है। तो हम क्या करते हैं, इस ऊपर वाले समीकरण को दो से गुना कर देंगे। अगर हम दो से गुना करेंगे तो two P plus two S बराबर कितना आ जाएगा, बारह घंटा साठ मिनट। अगर हम ऊपर वाले समीकरण को दो से गुना करें तो two P plus two S कितना आ गया, बारह घंटा साठ मिनट। इसमें से अगर हम टू एस को माइनस कर देंगे, ये टू एस को माइनस कर देंगे तो ये टू पी का आ जाएगा और टू पी का ही वैल्यू निकालना है। तो बारह घंटा में से चार घंटा माइनस करेंगे तो आठ घंटा, और साठ मिनट से अगर बीस मिनट माइनस करेंगे तो चालीस मिनट, तो आठ घंटा चालीस मिनट इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब अगर इस टाइप का सवाल जब भी आए तो कुछ नहीं करना है, ऊपर वाले को दो से गुना करके जो पैदल में समय लगेगा उसको घटा देंगे तो सवारी का समय बच जाएगा, या ऊपर वाले को दो से गुना करके सवारी में जो समय लगेगा उसको घटा देंगे तो पैदल का समय आ जाएगा। यानी ऊपर वाले को दो से गुना करके पैदल या सवारी को घटा देंगे तो पैदल को घटाएंगे तो सवारी का आ जाएगा और सवारी का घटाएंगे तो पैदल का आ जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, दो संख्या का महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक आठ और सत्रह सौ अट्ठाईस हैं। अगर कभी भी संख्या का मौसो दिया जाए, मौसो दिया जाए तो संख्या को केवल एक्स वाई नहीं मानेंगे, संख्या को उस मौसो का मल्टीपल मानेंगे। यानी पहला संख्या एट एक्स मानेंगे और दूसरा संख्या एट वाई मानेंगे, क्योंकि जो संख्या में मौसो छुपा हुआ रहता है, जैसे बारह और पंद्रह का मौसो क्या आ जाएगा तीन, तीन इस बारह में भी है और तीन इस पंद्रह में भी है, तो मौसो जो होता है वो दोनों संख्या में छुपा हुआ रहता है। तो जब भी मौसो दिया जाए तो संख्या मानेंगे उस मौसो का मल्टीपल मानेंगे। तो मौसो आठ दिया गया है तो आठ का मल्टीपल एट एक्स और एट वाई दो संख्या मान लिए। तो हम लोग को क्या पता है, दो संख्या का जो गुणन होता है, दो संख्या का गुणनफल वो क्या होता है, एलसीएम गुने एचसीएफ, एचसीएफ गुने एलसीएम। तो पहला संख्या एट एक्स, दूसरा संख्या एट वाई, इस दोनों का जो गुना होगा नौ सौ आठ और नौ सौ सत्रह सौ अट्ठाईस। तो ये आठ से ये आठ से ये आठ कैंसिल हो जाएगा, फिर ये आठ से आठ दूना सोलह, दो सौ सोलह बार में कटेगा, यानी एक्स गुने वाई कितना आ गया, दो सौ सोलह। तो अब इस तरह के कितने जोड़े संभव हैं। अब x गुने वाई दो सौ सोलह आया तो पहले देखते हैं कौन कौन सा मान संभव होगा। पहला होगा एक गुने दो सौ सोलह लिख सकते हैं इसको, दूसरा क्या लिख सकते हैं, दो गुने एक सौ आठ लिख सकते हैं, तीसरा क्या लिख सकते हैं, तीन से भी कटेगा, तीन गुने बहत्तर लिख सकते हैं, ठीक है। चौथा चार से भी कटेगा, चार गुने क्या लिख सकते हैं इसको, चौवन, चार गुने चौवन लिख सकते हैं। पाँच से फिर नहीं कटेगा, फिर छः गुने छत्तीस भी लिख सकते हैं इसको, ये एक्स गुने वाई दो सौ सोलह, छः गुने छत्तीस, और सात से नहीं कटेगा, आठ से कटेगा, आठ दूना सोलह, आठ से स, आठ दूना सोलह, आठ सत्ते छप्पन, आठ गुने सत्ताईस भी लिख सकते हैं। फिर जितना ये फैक्टर बनेगा सबको लिखना पड़ेगा। फिर नौ का क्या लिख सकते हैं, नौ गुने इस दो, नौ गुने चौबीस, फिर दस, दस से नहीं लिख सकते, ग्यारह से भी नहीं लिख सकते हैं, बारह से लिख सकते हैं, बारह गुने अठारह, बारह गुने अठारह, और फिर तेरह, तेरह से नहीं लिख सकते, चौदह से लिख सकते हैं, चौदह भी नहीं लिख सकते हैं, और सोलह लिख सकते हैं, सोलह गुने सोलह अगर लिखेंगे तो सोलह भी नहीं लिख सकते हैं। तो हमारे पास इतना पेयर बन गया कि मतलब x गुने वाई जो दो सौ सोलह आया, ये x गुने वाई दो सौ सोलह, उसका कितना पेयर बना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। लेकिन ये सब पेयर इसका आंसर नहीं होगा, इसका आंसर केवल वही पेयर होगा जिसका एच सी एफ एक आए। एच सी एफ कितना आ जाए, एक आए। पेयर में हम वही लेंगे जिसका एच सी एफ एक आए। तो इसका एच सी एफ एक आएगा यानी ये पेयर पॉसिबल है। फिर इसका एच सी एफ एक नहीं आ रहा तो ये पेयर पॉसिबल नहीं है। इसका भी एच सी एफ एक नहीं आ रहा, ये पेयर भी पॉसिबल नहीं होगा। इसका एच सी एफ दो आ रहा है, ये भी पेयर पॉसिबल नहीं होगा। इसका एच सी एफ छः आ रहा है, ये भी पेयर पॉसिबल नहीं होगा। फिर आठ और सत्ताईस का एच सी एफ एक आ रहा है तो ये पेयर एक पॉसिबल हो जाएगा। फिर नौ चौबीस का एच सी एफ जो है तीन आ रहा है, ये पेयर पॉसिबल नहीं होगा। और बारह अठारह का एच सी एफ छः आ रहा है, ये भी पेयर पॉसिबल नहीं होगा। तो हमारे पास दो ही पेयर पॉसिबल है, एक एक गुने दो सौ सोलह और आठ गुने सत्ताईस, यानी दो पेयर पॉसिबल है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी छब्बीस का ऑप्शन ए हो जाएगा। तो यहाँ पे दो चीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर संख्या मानिएगा तो संख्या एच सी एफ का मल्टीपल लेना है, ठीक है। दूसरा, जब पेयर जब आए तो पेयर में वही पेयर को लेना है जिसका एच सी एफ एक आए।
अब नेक्स्ट आते हैं, तीन के पावर अट्ठाईस, ग्यारह के पावर बयालीस और सात के पावर पैंतीस के गुणनफल के मात्रक। मात्रक किसको बोला जाता है? इकाई अंक, यानी इकाई अंक क्या होगा। तो सबसे पहले आते हैं कि इकाई अंक किसी संख्या का पावर अगर दिया जाता है तो हम लोग इकाई अंक कैसे निकालते हैं। जैसे सात के पावर इक्कीस दे दिया जाए तो इसका इकाई अंक कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो पावर दिया रहेगा उसको चार से डिवाइड करेंगे तो चार पंचे बीस कट जाएगा, तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, शेष एक, यानी शेष एक बचा तो इसका मतलब सात के पावर एक कितना होता है सात, यानी इकाई स्थान पे सात होगा। ठीक है, अगर जब मान चलिए तीन के पावर सत्ताईस ले लेते हैं, तीन के पावर सत्ताईस, अगर इसका इकाई अंक निकालना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, पावर को चार से डिवाइड करेंगे तो चार छः के चौबीस, चौबीस तक कट जाएगा, तो रिमाइंडर कितना बच जाएगा तीन, यानी जो रिमाइंडर बचेगा वो पावर पे रख देंगे, यानी तीन के पावर तीन और तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, यानी इकाई स्थान पे क्या आ जाएगा सत्ताईस में इकाई स्थान पे सात आ गया, यानी पावर को क्या करना है चार से डिवाइड कर देना है। अगर यही बोले कि दो के पावर सोलह का इकाई अंक क्या होगा, जब हम इसको चार से डिवाइड करेंगे तो ये पूरे पूरी कट जाएगा, तो पूरे पूरी नहीं काट काटना है, एक कम बार में लगाना है, तो चार तिया बारह, बारह तक कट जाएगा, तो शेष कितना बच जाएगा चार बच जाएगा। शेष जब चार बच जाएगा तो दो के पावर चार बच गया, दो के पावर चार कितना होता है दो नौ चार नौ आठ नौ सोलह, तो यानी इसके इकाई स्थान पे क्या आ जाएगा छः आ जाएगा। जब पूरे पूरी कट जाए तो शेष को मतलब एक कम बार में ही लगाना है चार से। ठीक है, चार से इसलिए लगाते हैं क्योंकि चार के चार पावर के बाद वो जो यूनिट प्लेस होता है वो रिपीट करने लगता है। जैसे यहाँ तीन के पावर अट्ठाईस है गुने ग्यारह के पावर बयालीस है गुने सात के पावर पैंतीस है। ठीक है, तो ये अट्ठाईस को अगर हम चार से डिवाइड करेंगे तो पूरे पूरे कट जाएगा, तो यहाँ रिमाइंडर हम चार ले लेते हैं, एक कम बार में ही लगाएंगे। अब देखिए एक पाँच और छः, इसके पावर कुछ भी रहे इसका इकाई अंक हमेशा यही रहेगा, एक पाँच छः का एक पाँच छः ही रहेगा, एक का इकाई अंक हमेशा एक ही रहेगा, पाँच का इकाई अंक हमेशा पाँच ही रहेगा और छः का इकाई अंक हमेशा छः ही रहेगा। तो यहाँ इसका इकाई अंक हमेशा एक ही रहेगा। इसको अगर हम चार से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस कट जाएगा, रिमाइंडर तीन बच जाएगा। अब आते हैं तो यानी यहाँ तीन के पावर चार बचा, तीन के पावर चार कितना होता है तीन तीन नौ नौ इक्यासी, इक्यासी में इकाई स्थान पर क्या आ गया एक आ गया, तो एक लेंगे, यहाँ इकाई स्थान पर एक है ही है, और यहाँ रिमाइंडर तीन बचा, यहाँ जब रिमाइंडर तीन बचा तो सात के पावर तीन कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस में हमको यूनिट प्लेस से मतलब है इकाई अंक से, तो इस दोनों को हटा देंगे, यहाँ इकाई स्थान पर क्या बचा तीन, तो एक गुने एक गुने तीन यानी इकाई स्थान पर क्या आ जाएगा तीन, जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सत्ताईस का बी हो जाएगा आंसर।
अट्ठाईस नंबर सवाल आते हैं, यदि किसी घन पूर्णांक n को तीन से विभाग देने पर दो शेष बचता है, अगर n cube को तीन से भाग दें, यानी जो चीज़ संख्या में करने के लिए बोला जाए, पहले n को तीन से भाग देते हैं तो तीन शेष बचता है, दो शेष बचता है, और n cube यानी संख्या को क्यूब करेंगे तब तीन से भाग देंगे तब क्या शेष बचेगा। तो जो चीज़ संख्या को करने को कहा जाए वो चीज़ हम शेषफल में करके भाग दे देंगे। शेषफल दो है तो दो का क्यूब कितना होता है आठ। अगर हम आठ को तीन से भाग देंगे तो तीन दूना छः कट जाएगा, तो यानी शेष कितना बचेगा दो बच जाएगा। इसका जो आंसर होगा वो दो हो जाएगा। कभी कभी इस तरह से भी सवाल पूछ सकता था कि अगर हम संख्या n को तीन से गुना कर दें, n को तीन से गुना कर दें फिर तीन से भाग दें तो क्या शेष बचेगा। यानी हम संख्या को तीन से गुना कर रहे हैं तो हम संख्या को तीन से नहीं गुना करके शेष को ही तीन से गुना कर देते हैं। यानी ये दो को तीन से गुना करते छः, तब छः आ जाता। अगर छः को हम तीन से भाग देते तब जीरो शेष बच जाता। कहने का मतलब है कि जो चीज़ संख्या में करने के लिए बोले वो हम लोग शेष में करके फिर जो संख्या से भाग देना उससे भाग दे देंगे। यानी यहाँ n को क्यूब करने के लिए बोला तो हम लोग क्या किए, शेष को ही क्यूब कर दिए। नेक्स्ट आते हैं, दो संख्या का योगफल और गुणनफल क्रमशः पाँच और छः है। यानी दो संख्या एक्स वाई मान लेते हैं, इस एक्स प्लस वाई कितना है पाँच और गुणनफल एक्स गुने वाई कितना है छः। तो क्या वो दो संख्या हमें प्राप्त हो जाएगा, तीन दूना छः, तीन और दो ले लेंगे तो ये इक्वेशन को सेटिस्फाइड कर देगा। एक्स कितना आगे जाएगा तीन और वाई दो। अगर ये नहीं भी मिल पाता तो भी कोई दिक्कत नहीं था, अगर ये हम एक्स वाई का मान नहीं भी लेते तो भी कोई दिक्कत नहीं था। फिर क्या बोला, तदनुसार उनके वर्गों का व्युत्क्रम का योगफल, पहले वर्ग करना है फिर उसका व्युत्क्रम करना है, इसका योगफल पूछ रहा है, वर्ग करके व्युत्क्रम करना है ये पूछ रहा है। तो अगर हम एलसीएम लेंगे नीचे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा और ऊपर क्या बचेगा x square plus y square. अगर आपको सिंपल पता एक्स वाई का मान निकल गया तो डायरेक्ट बना सकते हैं, यानी तीन तिया नौ प्लस दो दूना चार बट्टा तीन तिया नौ गुने दो दूना चार, यानी नौ चार तेरह बट्टा छत्तीस, यानी डायरेक्ट इसका answer option number A tick out कर सकते हैं। जब हम एक्स वाई का मान डायरेक्ट सोच पा रहे हैं तो। अगर मान चलिए एक्स वाई का मान डायरेक्ट नहीं सोच पाते तब हम लोग क्या करते हैं, ये x square plus y square को क्या लिख सकते हैं, एक्स प्लस वाई का whole square minus two x y, क्योंकि एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर करेंगे तो x square plus y square plus two x y आएगा। उसी टू एक्स वाई को हटाने के लिए यहाँ टू एक्स वाई से घटा दिए, divide by x square y square.
अब ये एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर कितना है, पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस टू एक्स वाई यानी छः दूना बारह, एक्स वाई के बदले में छः है, divide by x square y square यानी एक्स, एक्स गुने वाई छः है तो इसका स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस, तो पच्चीस में से बारह गया तेरह बट्टा छत्तीस। यानी इस तरह से भी बना सकते हैं, या फिर एक्स वाई का मान डायरेक्ट सोच पा रहे हैं तो वो डायरेक्ट उसमें पुट कर सकते हैं। ये तो सिंपल सवाल है, तीन पाँच बट्टा तीन, और ये भागा का साइन है, अगर इसको हम गुना का साइन में बदलेंगे तो सात बट्टा दो हो जाएगा, उलट जाएगा, गुने एक्स बट्टा सात बराबर ये पाँच बट्टा चार हो जाएगा, गुने दो बट्टा तीन, और भागा को अगर हम गुना बदलेंगे तो ये छः हो जाएगा। तो यहाँ से कैलकुलेशन करके हम एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं। ये छः दूना बारह, चार तिया बारह कैंसिल हो जाएगा, ये सात सात कैंसिल हो जाएगा, ये पाँच पाँच कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, तीन दूना छः, उधर जाएगा तो ऊपर चला जाएगा, एक्स बराबर कितना आ गया छः, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। इस, इस टाइप का जो सवाल इसमें हार्ड हार्ड सवाल आएगा तो हम लोग कैसे बनाएंगे, इस पर एक स्पेशल वीडियो, अ, कुछ दिन बाद बना देंगे। ये तो इजी दिया तब ना, इस पर बहुत लम टिपिकल सवाल दे देता है, तो उसको हम लोग कैसे बनाएंगे वो कुछ दिन में उस पर एक वीडियो ज़रूर बना देंगे। अब नेक्स्ट आते हैं, इस तरह के सवाल को हम लोग जल्दीबाजी कैसे बनाएंगे वो देखते हैं। पहले एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। अगर one by root three plus root two कहीं पे दिया जाए, ठीक है, अगर हम इसका परिमेयकरण करेंगे तो root three minus root two से परिमेयकरण करेंगे, यहाँ पे जो साइन रहता है उसको उसके साइन को चेंज करके परिमेयकरण करना पड़ता है। तो ऊपर क्या बच जाएगा, root three minus root two और divide by a plus b into a minus b, तो a square minus b square होगा, यानी रूट तीन का स्क्वायर तीन माइनस रूट टू का स्क्वायर टू, यानी तीन में से दो गया तो एक, एक लिखे या ना लिखे, तो one by root three plus root two का फाइनल सॉल्यूशन क्या आया, root three minus root two. तो एक सिंपल सा चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर इस दोनों का अंतर एक आए तो ये सीधा परिमेयकरण करके सीधा माइनस लगा देना है इसको, तो ये तीन प्लस इसका पूरा का सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, root five minus root four परिमेयकरण करने पे। यहाँ भी अंतर एक है तो इसका पूरा का सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, root six minus root five. यहाँ भी अंतर एक है, इस पूरा का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, root seven minus root six, यानी बड़ा वाला संख्या को पहले रखना है, बड़ा वाला संख्या को पहले रखना है। और यहाँ इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, root eight minus root seven, और इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, root nine minus root eight परिमेयकरण करने पे। तो यहाँ क्या यहाँ ये फाइव से ये फाइव कैंसिल हो जाएगा और ये सिक्स से ये सिक्स कैंसिल हो जाएगा, सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, एट से एट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ क्या बचा तीन और यहाँ रूट चार बचा यानी माइनस दो, रूट चार को दो लिख सकते हैं। यहाँ क्या बचा रूट नौ, रूट नौ क्या लिख सकते हैं तीन, यानी तीन तीन छः में से दो गया चार, यानी इसका जो आंसर होगा वो चार आ जाएगा। तो सिंपल ध्यान दीजिएगा, अगर कहीं पे भी रूट ग्यारह प्लस रूट दस लिखा रहे हैं तो इसका जो सॉल्यूशन होगा, अंतर एक आ गया ना, तो इसका जो सॉल्यूशन होगा वो रूट ग्यारह माइनस रूट दस। ये ये चीज़ को ध्यान में रखना है। जब अंतर एक आए तो जो उसका सॉल्यूशन हो जाता है सीधा साइन को चेंज कर देना है। नेक्स्ट आते हैं, ए प्लस बी किसी काम को बहत्तर दिन में, बी सी एक सौ बीस दिन में, ए सी नब्बे दिन में, ए अकेला उस काम को कितना दिन में कर सकता है। तो सबसे पहले निकाल लेते हैं ए प्लस बी कितने दिन, बहत्तर दिन में, फिर बी प्लस सी एक सौ बीस दिन में, फिर सी प्लस ए नब्बे दिन में। अगर तीनों मिलकर काम कराएंगे तो दो बार ए आ रहा है, दो बार बी आ रहा है, दो बार सी आ रहा है, यानी दो कॉमन लेंगे तो A plus B plus C आ जाएगा। और टाइम एंड वर्क में कैसे जोड़ते हैं, एक बट्टा बहत्तर प्लस एक बट्टा एक सौ बीस प्लस एक बट्टा नब्बे, तो टोटल एल सी एम एक सौ अस्सी आ जाएगा, नहीं एक सौ अस्सी नहीं तीन सौ साठ। इस तीनों का जो एल सी एम आएगा वो तीन सौ साठ आ जाएगा। तो बहत्तर से पाँच बार में, एक सौ बीस से तीन बार में, नब्बे से चार बार में, यानी पाँच तीन आठ चार बारह बट्टा तीन सौ साठ, यानी तीस आ जाएगा। तो A plus B plus C कितना आ गया, A plus B plus C, ये जो दो कट के नीचे जाएगा तो एक बट्टा साठ आएगा, यानी ये लोग तीनों मिलकर साठ दिन में काम को करेगा। ये दो अगर कट के जाएगा नीचे तो एक बट्टा तीस था तो एक बट्टा साठ हो जाएगा, यानी साठ दिन में ये काम करेगा तीनों मिल के। अगर ये क्वेश्चन आता है कि तीनों मिल कर कितना दिन में काम करेगा तब साठ दिन आता है, लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि ए अकेला उस काम को कितना दिन में करेगा। अगर A plus B plus C साठ दिन में कर रहा है और बी प्लस सी को माइनस कर देंगे तो एक आ जाएगा, यानी ए का काम निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, A plus B plus C यानी तीनों में से बी सी को माइनस करना पड़ेगा। तो ए कैसे निकालेंगे, एक बट्टा साठ में से एक बट्टा एक सौ बीस को माइनस कर देंगे, एक सौ बीस एल सी एम आ जाएगा, साठ से दो माइनस एक यानी एक बट्टा एक सौ बीस आया, एक बट्टा एक सौ बीस आया, यानी इसका मतलब एक सौ बीस दिन में सी काम कर रहा है, सॉरी ए एक सौ बीस दिन में काम कर रहा है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। तो सबसे पहले क्या किए, ए बी सी का निकालिए, ए बी सी तीनों मिलकर सात दिन में कर रहा है। इस ए बी सी में से अगर हम बी सी को माइनस करेंगे तो एक आ जाएगा, अगर बी का पूछता तो इस ए बी सी में से हम लोग ए सी को माइनस कर देते हैं तो बी का आ जाता है।
देखते हैं नेक्स्ट सवाल अब क्या है। दो वर्ग का परिमाप अड़सठ और साठ सेंटीमीटर है। एक तीसरे वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर है। दो वर्ग है, एक वर्ग ये रहा और एक वर्ग ये रहा। दोनों वर्ग का जो परिमाप है वो अड़सठ है, यानी इसका अगर परिमाप अड़सठ है तो जो इसका भुजा का लंबाई होगा सत्रह होगा, चार गुने भुजा होता है ना, इसके भुजा की लंबाई सत्रह होगा। और इसका परिमाप अगर साठ है तो साठ बट्टा चार, यानी इसका जो परिमाप होगा वो पंद्रह होगा। अब क्या बोला, एक तीसरे वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल, यानी तीसरा वर्ग हम ये मान लेते हैं, जिसका भुजा हम ए मान लेते हैं, ठीक है, ए मान लेते हैं। इसका जो क्षेत्रफल उक्त दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर हो, यानी इसका जो क्षेत्रफल होगा ए स्क्वायर वो इन दोनों के क्षेत्रफल यानी सत्रह के स्क्वायर, यानी इस वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है भुजा का स्क्वायर, और इस वर्ग का क्षेत्रफल पंद्रह का स्क्वायर, यानी इस दोनों के वर्गों के अंतर के बराबर हो। अगर आपको पता होगा कि समकोण त्रिभुज में आठ पंद्रह सत्रह का ट्रिपलेट होता है, सात चौबीस पच्चीस का ट्रिपलेट होता है, तीन चार पाँच का ट्रिपलेट होता है, ये सब ट्रिपलेट होता है जिसको याद कर लेंगे, समय समय पे काफ़ी यूज होता है इसका। तो यहाँ पे सत्रह पंद्रह दिया गया तो इसका मतलब जो भुजा होगा ए वो आठ सेंटीमीटर का हो जाएगा, क्योंकि अगर सत्रह पंद्रह दिया गया है तो अब एक आठ सेंटीमीटर ही बचा, तो आठ सेंटीमीटर इसका मतलब भुजा हो जाएगा, या फिर कैलकुलेशन करके भी निकाल सकते हैं। जब भुजा आठ सेंटीमीटर तो इस वर्ग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, आठ का स्क्वायर यानी चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर इस वर्ग का क्षेत्रफल, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट अंदर दो सौ तैंतालीस बटा चार है, उसकी एक भुजा की लंबाई। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बाय फोर गुने भुजा स्क्वायर, ये किसके बराबर है, रूट अंदर दो सौ तैंतालीस। अगर दो सौ तैंतालीस को फैक्टर करेंगे तो तीन से इक्यासी बार में कटेगा, तो इक्यासी गुने तीन लिख सकते हैं ना, तो इक्यासी का नौ निकल जाएगा और रूट तीन अंदर में ही रह जाएगा, डिवाइड बाय चार, तो ये चार से चार कट जाएगा, रूट तीन से रूट तीन कट जाएगा, तो ए स्क्वायर बराबर कितना आ गया नौ। जब ए स्क्वायर बराबर नौ तो भुजा बराबर कितना हो जाएगा तीन, तो इसका भुजा की लंबाई कितना हो जाएगा वो तीन सेंटीमीटर। एक शंकु, एक गोलार्ध और एक बेलन एक समान आधार वाले हैं, उनकी ऊंचाई भी एक समान है, तदनुसार उस तीनों के आयतन का अनुपात ज्ञात करें। ये सवाल एक बार पहले भी आ चुका है, फिर से देख लेते हैं ये सवाल कैसे बनाते हैं। एक शंकु, गोलार्ध और बेलन, यानी ये रहा शंकु और ये गोलार्ध और ये बेलन, ये तीनों एक समान त्रिज्या का है, यानी इसका भी त्रिज्या आर है, इसका भी त्रिज्या आर और इसका भी त्रिज्या आर है, तीनों का त्रिज्या समान है, एक समान आधार वाले, आधार समान है तो त्रिज्या भी समान होगा, उनकी ऊंचाई भी समान है, यानी इस अर्धगोला का जो ऊंचाई होगा वो क्या हो जाएगा आर, क्योंकि अर्धगोला में ये जो अर्धगोला लेते हैं, अर्धगोला ये भी उसके लिए त्रिज्या हो जाता है और ये भी उसके लिए त्रिज्या होता है। अगर ये त्रिज्या आर है तो ये भी त्रिज्या आर होगा, और जितना ऊंचाई का ये है उतना भी ऊंचाई का ये भी है, तो इसका मतलब इसका भी त्रिज्या क्या हो जाएगा, ऊंचाई क्या हो जाएगा, आर ही होगा, क्योंकि तीनों का ऊंचाई भी तो समान है ना, और इसका भी ऊंचाई क्या हो जाएगा, वो आर ही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ अगर इस तीनों का आयतन पूछ रहा है, इस तीनों का आयतन का अनुपात, तो शंकु का आयतन क्या होता है, one by three pi r square, और एच के बदले में हम लोग आर ही लेंगे अनुपात। अर्धगोला का आयतन two by three pi r cube अनुपात, और बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर, और एच के बदले में क्या लेंगे, आर ही लेंगे, आर ही लेंगे। तो यहाँ से पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, ये आर क्यूब से ये r cube r cube cancel हो जाएगा, ये भी पाई कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बच गया एक बट्टा तीन अनुपात दो बट्टा तीन अनुपात एक, और यहाँ अगर हम तीन एलसीएम लेंगे तो एक अनुपात दो अनुपात, ये तीन इधर आ जाएगा यानी तीन, यानी इस तीनों को जो आयतन का अनुपात होगा वो एक अनुपात दो अनुपात तीन, ऑप्शन नंबर सी। इस टाइप की एक सवाल और क्रिएट हो सकता है, बोला जाए कि एक शंकु, एक शंकु और एक गोला और एक बेलन एक समान आधार के हैं, कौन कौन, अब शंकु ले रहे हैं, अब हम लोग शंकु ले रहे हैं, गोला ले रहे हैं और बेलन ले रहे हैं, ये तीनों ले रहे हैं। इसमें बोला जाए कि अगर ये तीनों एक समान आधार पे है, इसका मतलब तीनों का त्रिज्या सेम होगा, तीनों का त्रिज्या हम लोग आर मान लेते हैं, इसका भी त्रिज्या आर और इसका भी त्रिज्या आर, तीनों सेम आधार, सेम आधार का है तो तीनों का त्रिज्या आर हो गया। अब बोल दे उसका ऊंचाई भी सेम है, तो ऊंचाई अगर हम देखें यहाँ पे तो गोला का जो ऊंचाई होगा वो व्यास के बराबर होगा, ये पूरा ऊंचाई गोला का हो गया, और गोला का जो ऊंचाई होगा वो व्यास के बराबर होगा, तो व्यास क्या होता है टू are, यानी अगर गोला का ऊंचाई टू are है तो इसका भी ऊंचाई टू are हो जाएगा और इसका भी ऊंचाई टू are हो जाएगा, क्योंकि तीनों का ऊंचाई भी समान है। तो, तो इसके आयतन का अनुपात, तो शंकु का आयतन क्या होता है one by three pi r square और एच के बदले में टू are अनुपात, गोला का आयतन four by three pi r cube और बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर और एच के बदले में कितना टू are. तो यहाँ से पाई से पाई कैंसिल कर देंगे, ये पाई ये पाई ये पाई कैंसिल हो जाएगा और आर क्यूब भी कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ क्या बचा, वन बाई थ्री बच गया, यहाँ फोर बाई थ्री और यहाँ एक बच गया, नहीं सॉरी टू, दो बचा ना, दो। तो अगर हम तीन एलसीएम लेंगे तो एक अनुपात चार अनुपात ये तीन दूना छः हो जाएगा। अगर शंकु, गोला और बेलन का ऊंचाई और त्रिज्या समान हो तो उसके आयतन का अनुपात एक अनुपात चार अनुपात छः होता है। यानी सब कुछ डिपेंड करता है कि उसकी ऊंचाई पे। अगर अर्ध गोला रहता है तो उसका ऊंचाई उसके त्रिज्या के बराबर होता है और गोला रहता है तो उसका ऊंचाई उसके व्यास के बराबर हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं, एक हज़ार रुपये पर चालीस परसेंट की छूट और उसी पर और उसी पर तीस परसेंट और दस परसेंट की छूट का अंतर कितना होगा। जैसे एक जगह आपको चालीस परसेंट छूट मिल रहा है, दूसरा जगह तीस परसेंट और दस परसेंट का दो छूट मिल रहा है, तो हम इस दोनों छूट का एकल छूट निकाल सकते हैं, A plus B minus A B बटा सौ इस फार्मूला से। तो ए बोले तो तीस और बी दस माइनस तीस गुने दस बटा सौ, तो ये तीस दस चालीस माइनस तीन, यानी यहाँ पे सैंतीस परसेंट छूट मिल रहा है, यानी यहाँ पे सैंतीस परसेंट छूट मिल रहा है, यहाँ पे चालीस परसेंट छूट मिला है। तो अंतर कितना का आ गया, तीन परसेंट का। यानी अगर हम एक हज़ार का तीन परसेंट निकालेंगे तो कितना जाएगा, तीस, यानी इसका मतलब तीस रुपये का अंतर यहाँ पे मिल रहा है, तीस रुपये का अंतर दोनों छूट में मिल रहा है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। पी क्यू आर के वेतन का जो अनुपात है वो तीन अनुपात चार अनुपात पाँच है, यानी पी क्यू आर इसके वेतन का जो अनुपात है वो तीन अनुपात चार अनुपात पाँच है। उनमें क्रमशः दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट का वृद्धि हो जाता है। अगर दस परसेंट का वृद्धि होता है तो ये एक सौ दस परसेंट अब हो गया। दूसरा में अगर पंद्रह परसेंट की वृद्धि होता है तो ये अब एक सौ पंद्रह परसेंट हो गया। और तीसरा में अगर बीस परसेंट की वृद्धि होता है तो ये अब एक सौ बीस परसेंट हो गया। अब इस तीनों का अनुपात पूछ रहे हैं, यानी वृद्धि होने के बाद उसका अनुपात पूछ रहे हैं। तो यहाँ से हम ये डबल जीरो कट जाएगा, ये सौ तीनों में कट जाएगा। अगर हम पाँच से देखें तो पाँच से ये बाईस बार में, पाँच से ये बाईस बार में, और पाँच से ये तेईस बार में, और पाँच से ये चौबीस बार में, चौबीस पंचे एक सौ बीस। फिर दो से भी कट जाएगा, दो से ये ग्यारह बार में, दो से दो बार में, और दो से ये बारह बार में। तो यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे तीन गुने ग्यारह तैंतीस यहाँ बच गया, अनुपात दो गुने तेईस यानी छियालीस अनुपात पाँच गुने बारह यानी बारह पंचे साठ, यानी तैंतीस अनुपात छियालीस अनुपात साठ हो जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं, ए प्लस बी ए प्लस बी अनुपात ए माइनस बी कितना देगा, पाँच अनुपात तीन। इसका मतलब ए प्लस बी अगर पाँच यूनिट है तो ए माइनस बी कितना हो जाएगा, तीन यूनिट। तो इस दोनों समीकरण को सॉल्व करके ए बी का वैल्यू निकाल सकते हैं, यानी ये दोनों कटेगा टू ए बराबर आठ, तो ए बराबर कितना हो जाएगा चार। अगर ए बराबर चार तो बी बराबर एक रखना पड़ेगा। जब ए बी का मान आ गया तब हम लोग यहाँ से ए बी का मान पुट करके ये वैल्यू निकाल सकते हैं, यानी दो का स्क्वायर, सॉरी ए का मान चार था तो चार का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर डिवाइड बाय चार का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, यानी अनुपात निकालना था तो चार का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, तो चार चौका सोलह एक सत्रह अनुपात चार चौका सोलह में से गया पंद्रह, यानी सत्रह अनुपात पंद्रह इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं, पचास प्रेक्षक का जो औसत था वो छत्तीस था, ठीक है। तो अगर हम इसको बेसिक से बनाने की कोशिश करेंगे, ये बेसिक से बता रहे हैं अभी, बेसिक से, अगर पचास प्रेक्षक का औसत छत्तीस था तो टोटल योग कितना हो जाएगा, पचास गुने छत्तीस हो जाएगा। बाद में पता चला अड़तालीस के बजाय चौरासी और बत्तीस के बजाय तेईस लिख लिया गया, यानी टोटल इतना योग आ गया। अब क्या हुआ, लिखना था अड़तालीस और लिख लिया गया चौरासी, यानी जो संख्या गलती हो उसको हटा देना है, जो संख्या सही हो उसको जोड़ देना है, ठीक है। और बत्तीस की जगह तेईस लिखा गया, यानी लिखना था बत्तीस, यानी ओरिजिनल संख्या बत्तीस था तो बत्तीस जोड़ेंगे, लेकिन लिखा गया तेईस तो तेईस को घटा देंगे। अब जो ये जितना योग आएगा उस सबको क्या करेंगे, अगर हम पचास से डिवाइड करेंगे तो इसका औसत आ जाएगा, ठीक है। इसमें क्या होगा कि थोड़ा सा कैलकुलेशन में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, तो हम लोग इस सवाल को कैसे बनाते हैं वो देख लीजिए। जैसे अड़तालीस के बदले में हम लोग चौरासी लिखे, लिखना था अड़तालीस, कितना लिख दिए, चौरा चौरासी लिख दिए, ठीक है। और बत्तीस के बदले में तेईस लिखे, यानी लिखना था बत्तीस और लिख दिए तेईस, यानी इसका मतलब हम लोग को टोटल टोटल लिखना था अस्सी और लिखा कितना गया, यानी आठ चार तीन सात, आठ दो दस, एक सौ सात, यानी टोटल कितना का वृद्धि हो गया, सत्ताईस का वृद्धि हो गया। यानी सत लिखना था अड़तालीस, लिख लिया चौरासी, लिखना था बत्तीस, लिख लिया तेईस, यानी टोटल हमको अस्सी लिखना था और लिख लिए कितना, एक सौ सात, यानी कितना ज़्यादा लिख लिए, एक सौ सॉरी सत्ताईस ज़्यादा लिख लिए, कितना लिखे ज़्यादा, सत्ताईस। और औसत में बात करें तो कितना ज़्यादा लिखे, टोटल पचास संख्या है तो पचास से डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट पच्चीस पच्चीस, जीरो पॉइंट फाइव फोर, यानी जीरो पॉइंट फाइव फोर ज़्यादा लिख लिए हम लोग।
यानी औसत कितना ज़्यादा लिख लिए, जीरो पॉइंट फाइव फोर। इसका मतलब जो ओरिजिनल औसत होगा वो छत्तीस से जीरो पॉइंट फाइव फोर कम होगा, क्योंकि हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि अस्सी लिखना था एक सौ सात लिखे, यानी सत्ताईस ज़्यादा लिखें। जब हम संख्या में सत्ताईस ज़्यादा लिखे तो औसत में कितना ज़्यादा लिखे, जीरो पॉइंट फाइव फोर, यानी जीरो पॉइंट फाइव फोर अगर हम ज़्यादा लिखें तो जो ओरिजिनल औसत होगा वो जीरो पॉइंट फाइव फोर कम होगा। अगर छत्तीस में से हम जीरो पॉइंट फाइव फोर घटाएंगे तो ये पैंतीस पॉइंट फोर सिक्स, पैंतीस पॉइंट फोर सिक्स, यानी इसका मतलब जो ओरिजिनल औसत होगा वो सही औसत वो पैंतीस point four six, option number A हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह से हम लोग इस, इस सवाल को शॉर्टकट या जल्दीबाजी में बना सकते हैं। बेसिक में क्या होगा कि थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में थोड़ा ज़्यादा समय ले लेगा। नेक्स्ट आते हैं, एक वस्तु के लागत मूल्य और बिक्री मूल्य में 240 का अंतर है। यदि उसको 20% का लाभ होता है, यानी सीपी अगर हम 100 मानते हैं, 20% का लाभ हो रहा है तो एसपी कितना हो जाएगा 120, यानी क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का जो अनुपात आया वो पाँच अनुपात छः आ गया ना, बीस से काटेंगे तो पाँच अनुपात छः। तो लागत मूल्य और बिक्री मूल्य का अंतर 240, यानी इस दोनों का अंतर अनुपात में कितना हो रहा है एक, और एक का वैल्यू कितना दिया गया 240। तो क्या चीज़ पूछा है बिक्री मूल्य, अगर क्रय मूल्य पूछता तो पाँच का वैल्यू निकालते, लेकिन बिक्री मूल्य पूछ रहे हैं यानी छः का वैल्यू पूछ रहे हैं। जब एक का वैल्यू 240 तो छः का वैल्यू कितना हो जाएगा दो सौ चालीस गुने छः, यानी चौबीस छः के एक सौ चौवालीस, यानी चौदह सौ चालीस। इसका नंबर, इसका ऑप्शन जो है ए हो जाएगा आंसर। यानी बीस परसेंट का जब लाभ हो रहा था यहाँ पे, यहाँ पे बीस परसेंट का लाभ, तो क्रय मूल्य अगर हम सौ मानेंगे तो विक्रय मूल्य एक सौ बीस, यानी पाँच अनुपात छः आ गया क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का। तो क्रय मूल्य विक्रय मूल्य में अंतर कितना का आ गया एक रुपया, और यहाँ पे कितना दिया गया दो सौ चालीस रुपया का अंतर, यानी एक का वैल्यू दो सौ चालीस, तो विक्रय मूल्य पूछा है तो विक्रय मूल्य छः रुपया छः यूनिट है तो छः का वैल्यू चौदह सौ चालीस हो जाएगा। बयालीस नंबर देखते हैं, एक कार्यालय में चालीस परसेंट महिला कर्मचारी है, यानी टोटल कर्मचारी अगर हम सौ मानते हैं तो इस सौ में से महिला कितना है चालीस, तो पुरुष कितना हो जाएगा साठ। चालीस परसेंट अगर महिला कर्मचारी है तो सौ अगर हम टोटल कर्मचारी माने तो सौ में से अगर चालीस महिला है तो साठ पुरुष हो जाएगा। उनमें से चालीस परसेंट महिला और साठ परसेंट पुरुष ने मेरे पक्ष में मत दिया, यानी चालीस महिला थी, इस चालीस का चालीस परसेंट अगर मेरे पक्ष में मत दिया इसका मतलब सोलह महिला मेरे पक्ष में वोट दिया, सोलह महिला। फिर पुरुष का साठ परसेंट यानी साठ परसेंट पुरुष है, यानी टोटल पुरुष साठ था और इस साठ का जो है साठ परसेंट मेरे पक्ष में वोट दिया, इसका मतलब छत्तीस पुरुष मेरे पक्ष में वोट दिया। टोटल मिला के कितना मेरे पक्ष में वोट आया सोलह यहाँ पे और छत्तीस यहाँ पे, यानी बावन वोट आया टोटल कितना में सौ में। इसका मतलब कितना प्रतिशत मेरे पक्ष में वोट रहा बावन प्रतिशत, यानी टोटल बावन वोट आया सौ में, टोटल सौ में, तो कितना प्रतिशत वोट रहा तो बावन परसेंट मेरे पक्ष में वोट रहा। तो इस तरह हम संख्या को सौ मान के इजीली सवाल को बना सकते हैं।
नेक्स्ट आ जाते हैं, ग्लिसरीन और पानी के एक मिश्रण में 45% ग्लिसरीन है। हम क्या करते हैं, 100 लीटर मिश्रण मान लेते हैं। अगर 100 लीटर मिश्रण मानते हैं तो 45 ग्लिसरीन हो जाएगा और 55 जो भी हो बाकी जो मात्रा बच जाएगा यानी पानी वो हो जाएगा ग्लिसरीन और पानी के, यानी पानी ये 55 हो जाएगा। 45% अगर ग्लिसरीन है तो जो बाकी 55% बचेगा वो पानी हो जाएगा। अब क्या बोला है, 100 ग्राम में 35 ग्राम, यानी 100 ग्राम हम माने ही थे, 35 ग्राम क्या हुआ कि पानी और मिला दिया जाए। अगर 35 ग्राम पानी और मिला देंगे तो टोटल पानी कितना हो जाएगा, 90। टोटल पानी 90 यानी 45 ग्लिसरीन और 90 पानी अब हो गया क्योंकि 100 ग्राम पानी ऐड कर दिया। अब नए मिश्रण के भार के अनुसार ग्लिसरीन का प्रतिशत कितना है। अब जो ग्लिसरीन 45 लीटर है कितना में, 45 प्लस 90 135 में। पहले 45 था 100 में, अब जब हम 35 लीटर पानी मिला दिए तो 90 लीटर पानी हो गया और 45 लीटर ग्लिसरीन हो गया। ठीक है, तो नए नए मिश्रण में ग्लिसरीन का प्रतिशत पूछ रहा है, ग्लिसरीन का प्रतिशत, तो 45 ग्लिसरीन है कितना में, 45 यहाँ पे 90 यहाँ पे, यानी टोटल 135 में गुना 100, यानी 45 से तीन बार में कटेगा, यानी सौ बट्टा तीन, तैंतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत अभी ग्लिसरीन आ जाएगा। यानी इसका जो आंसर होगा तैंतीस पूर्णांक एक बट्टा तीन प्रतिशत। अब नेक्स्ट आते हैं, यदि एक वस्तु की कीमत में पंद्रह परसेंट की वृद्धि कर दी जाए, उस वस्तु की बिक्री में कुल संख्या में दस परसेंट की कमी कर दी जाए तो सकल प्राप्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इससे पहले भी एक फॉर्मूला बताए थे, अगर किसी एक चीज़ में ए परसेंट का वृद्धि हो और दूसरे चीज़ में बी परसेंट का कमी हो, तब इस दोनों का जो सकल सकल प्रभाव पड़ेगा वो क्या होगा, प्लस ए माइनस बी, और यहाँ पे जो साइन आएगा वो इस दोनों साइन का मल्टीपल, तो प्लस गुने माइनस माइनस ए गुने बी बटा सौ, यानी ये सकल प्रभाव पड़ेगा, यानी टोटल ओवरऑल प्रभाव ये होगा। तो अगर इस सब का कैलकुलेशन प्लस में आए, अगर इस सब का कैलकुलेशन प्लस में आए तो इसका मतलब होगा कि वृद्धि हो रहा है। अगर इस सब का कैलकुलेशन माइनस में आए तो इसका मतलब कमी हो रहा है। तो पहले पंद्रह परसेंट का वृद्धि है तो प्लस पंद्रह यहाँ लिख लेते हैं, प्लस पंद्रह, फिर दस परसेंट कमी तो माइनस दस, और यहाँ पे माइनस साइन आएगा दस गुने पंद्रह बट्टा सौ, तो ये जीरो ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये पंद्रह में से दस गया पाँच माइनस वन पॉइंट फाइव, यानी पंद्रह बटा दस को वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं ना, यानी three point five, three point five किस में आया, प्लस में आया। इसका मतलब क्या हुआ कि तीन पॉइंट पाँच परसेंट की वृद्धि, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगर यही आंसर माइनस में आता तो इसका मतलब तीन पॉइंट पाँच परसेंट की कमी हो जाता, तो इसका जो आंसर होगा वो तीन पॉइंट थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का वृद्धि हो जाएगा।
अब बोला यदि कोई व्यक्ति तीन किलोमीटर प्रति घंटा गति से चलता है और वो अपने कार्यालय बीस मिनट देरी से पहुंचता है, यदि वो व्यक्ति अपने गति को छः किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ा देता है तो कार्यालय तीस मिनट जल्दी पहुंच जाता है। इसमें जो डिस्टेंस निकालने का फार्मूला होता है वो होता है एस वन गुने एस टू बटा S one minus S two गुने टाइम। और ये टाइम में क्या करेंगे, अगर पहला बार देरी हो रहा है और दूसरा बार जल्दी हो रहा है तब हम क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, यानी विपरीत में क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। और सेम में क्या करेंगे, सेम में माइनस कर देंगे। कहने का मतलब है अगर सेम पहला बार भी देरी हो रहा है दूसरा बार भी देरी हो रहा है तो माइनस कर देंगे। अगर पहला बार देरी हो रहा है और दूसरा बार जल्दी पहुंच रहे हैं तब हम क्या करेंगे, उस स्थिति में प्लस कर देंगे। इस फार्मूला पे हम इस सवाल को जल्दी बना सकते हैं। तो क्या बोल रहा है, अगर तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है ये तीन किलोमीटर तो बीस मिनट उसको देरी लगता है, ये बीस मिनट देरी है। वही अगर छः किलोमीटर बढ़ा दे, अगर छः किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दे तो नौ किलोमीटर। अगर ये पहले तीन से जाता था, अगर हम इसमें छः बढ़ाएंगे तो नौ किलोमीटर, अगर नौ किलोमीटर प्रति घंटा गति जाता है तो तीस मिनट जल्दी पहुंच जाता है, ये जल्दी। तो इसका डिस्टेंस निकालना है, डिस्टेंस बराबर क्या होगा, एस वन गुने एस टू यानी तीन गुने नौ बटा तीन में से नौ गया छः गुने यहाँ बीस और तीस पचास हो जाएगा। और पचास लिखने के बाद इसको घंटा में भी चेंज करना पड़ेगा और घंटा में चेंज करेंगे तो साठ से डिवाइड करेंगे। एक्चुअली यहाँ पे जो बोला गया था कि छः किलोमीटर प्रति घंटा की गति तक बढ़ा दे, यानी छः किलोमीटर बढ़ाए नहीं, छः किलोमीटर तक बढ़ा दे, यानी यहाँ पे जो है छः किलोमीटर के चल रहा है, अब छः किलोमीटर तक बढ़ा दे, इसका मतलब उसका जो चाल है अब वो छः किलोमीटर हो गया, यहाँ पे छः ही होगा, नौ नहीं होगा। तो फिर यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ पे तीन गुने छः बटा छः तीन का अंतर तीन हो जाएगा यहाँ नीचे, अब पचास बटा सात, अब इस सवाल का आंसर आ जाएगा। तीन से तीन कट जाएगा, ये छः से ये एक जीरो जीरो कट जाते हैं और ये छः से छः कट जाएगा, तो पाँच किलोमीटर इसका, पाँच किलोमीटर इसका जो है वो दूरी आ जाएगा। ठीक है, तो इस सवाल को हम इस फार्मूला से बना सकते हैं जल्दीबाजी में। अगर बाय the way formula याद नहीं रहे तब हम इस सवाल को कैसे बनाएंगे वो देखते हैं। जैसे हम टोटल दूरी को x मान लेते हैं, यानी टोटल जो डिस्टेंस था वो क्या था, x मान लेते हैं, टोटल डिस्टेंस x। अगर तीन किलोमीटर प्रति घंटा गति से चलेगा तो कितना समय लगेगा, x बट्टा तीन।
अगर तीन किलोमीटर प्रति घंटा गति से चलेगा तो कितना समय लगेगा, एक्स बट्टा तीन, यानी समय बराबर दूरी बट्टा चाल, इतना समय लगेगा, लेकिन बीस मिनट देरी लगता है। इसका मतलब जो उसका ओरिजिनल समय होगा वो बीस मिनट पहले होगा, तो बीस बट्टा साठ कर दें, जो ओरिजिनल समय होगा, यानी इतना देर में पहुंचता है इतना देर में, लेकिन बीस मिनट का देरी हो जाता है, इसका मतलब बीस मिनट पहले उसका ओरिजिनल समय स्टार्ट, ओरिजिनल समय होगा। अगर दूसरा बार देखें, अगर छः किलोमीटर प्रति घंटा गति से चलता है तो एक्स बट्टा छः, यानी ये उसका इतना समय लेगा, दूरी बट्टा चाल जो है वो समय आ जाता है ना, तो एक्स बट्टा छः इतना समय लेगा, लेकिन तीस मिनट जल्दी पहुंच जाता है। इसका मतलब जो उसका ओरिजिनल समय होगा वो तीस मिनट बाद होगा। तो इसका मतलब ये ओरिजिनल समय आ गया, ये भी ओरिजिनल समय आ गया, दोनों समय को बराबर कर देंगे ना, पहुंचने का ओरिजिनल समय। अब ये एक्स बट्टा तीन माइनस एक्स बट्टा छः बराबर ये उधर जाएगा तो तीस बीस पचास बट्टा साठ आ जाएगा, ये जीरो जीरो कट गया। तो अब यहाँ पे जो एलसीएम आएगा छः आ जाएगा, यानी एक्स बट्टा छः बराबर पाँच बट्टा छः, तो ये छः से छः कट गया तो एक्स बराबर पाँच आ गया। तो इस तरीके से हम लोग बेसिक से भी इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, या फिर वो फार्मूला से कर सकते हैं एस वन गुने S two divide by S one minus S two गुने टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारह परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज पर कोई राशि उधार दी जाती है, यदि उसकी गणना अर्धवार्षिक के आधार पर की जाए तो इसके तुल प्राप्त करने के लिए उस राशि को वार्षिक आधार पर कितने प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज देना पड़ेगा। यानी अगर हम बारह परसेंट बारह परसेंट दर था, अगर हम इसका गणना अर्धवार्षिक करें, यानी एक साल के लिए बारह परसेंट दर था समय, अगर हम इसका गणना अर्धवार्षिक करें तो दर को क्या करना पड़ता है, आधा करना पड़ता है, यानी छः परसेंट हो जाएगा, और समय को दोगुना करना पड़ता है, यानी दो ईयर हो जाएगा। यानी जो अब दर आया वो छः परसेंट आ गया और समय जो आया वो दो ईयर आ गया। तो हम बताए थे एक फार्मूला कि अगर दो ईयर का अगर ए परसेंट के दर से सी आई निकालना रहता है दो ईयर के लिए, तो इसका जो फार्मूला होता है A plus A plus A गुने ए बट्टा सौ, दो ईयर के लिए चक्रवृद्धि ब्याज निकालना रहता है ए परसेंट दर से, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ छः परसेंट है तो छः प्लस छः प्लस छः गुने छः बटा सौ, यानी छः छः बारह, और ये पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा, यानी बारह पॉइंट थ्री सिक्स प्रतिशत इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कहीं भी अगर दो ईयर के लिए ए परसेंट दर से सी आई निकालना हो तो सीधा हम लोग इस फार्मूला पे ब्याज निकाल सकते हैं। अब ग्राफ वाला सवाल आ जाते हैं। सैंतालीस नंबर में क्या बोल रहा है कि कंपनी का कुल खर्च उसके शोध एवं विकास तथा वेतन के कुल खर्च का कितना गुना है। तो कंपनी का कुल खर्च, तो कुल खर्च कितना हो जाएगा बीस और साढ़े सत्रह और साढ़े बारह मिलके कितना हो जाएगा? तीस, तीस बीस पचास, दस साठ, बीस अस्सी और पंद्रह पाँच बीस सौ, यानी टोटल सौ था कुल खर्च सौ, ये टोटल खर्च आ गया सौ। अब आते हैं किस पे बोला है, शोध एवं विकास। शोध एवं विकास पे कितना खर्च हो रहा है? शोध एवं विकास ये पाँच, और वेतन, वेतन कहाँ गया, वेतन पे कितना खर्च हो रहा है? बीस। तो टोटल शोध एवं विकास और वेतन पे टोटल पच्चीस खर्च हो रहा है। तो कितना गुना ज़्यादा है? चार गुना। तो जो इसका आंसर होगा वो चार गुना हो जाएगा। यानी ये जो कुल खर्च का, कुल खर्च जो है इस दोनों खर्च से चार गुना ज़्यादा है। अब नेक्स्ट आते हैं आधारभूत ढांचा एवं परिवहन। आधारभूत ढांचा पे बीस परसेंट खर्च हो रहा है और परिवहन पे साढ़े बारह परसेंट खर्च हो रहा है। तो टोटल खर्च कितना हो जाएगा इसमें? साढ़े बत्तीस परसेंट आधारभूत ढांचा एवं परिवहन पे खर्च हो रहा है। उसके बाद परिवहन पे हुए कुल खर्च तथा करों एवं ऋणों पर दिए गए ब्याज, करों पर कितना है दस और ऋण पर ब्याज पे कितना खर्च करा है साढ़े सत्रह, यानी टोटल मिला के यहाँ पे साढ़े सत्ताईस परसेंट खर्च हो रहा है। तो इस दोनों का अनुपात पूछ रहा है। तो अगर हम पाँच से काटेंगे तो तिरसठ बार में कटेगा और ये पाँच से काटेंगे तो पच्चीस पच्चीस और पचपन बार में कटेगा, ये पैंसठ बार में कटेगा, पाँच छः के तीस, पच्चीस पच्चीस, पैंसठ बार में। अब फिर पाँच से काटेंगे तो ये तेरह बार में कटेगा और ये ग्यारह बार में कटेगा, यानी इस दोनों का जो अनुपात आएगा वो तेरह अनुपात ग्यारह, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब नेक्स्ट आते हैं, क्या बोला, यदि ऋणों पर दिए गए ब्याज का खर्च 2.45 करोड़ है तो ऋण पर कितना ब्याज दिया गया साढ़े सत्रह परसेंट, और ये साढ़े सत्रह परसेंट का जो वैल्यू है वो कितना दिया गया 2.45। तो जो एक परसेंट का वैल्यू होगा, ये साढ़े सत्रह परसेंट का वैल्यू था, जो एक परसेंट का वैल्यू होगा वो टू पॉइंट फोर फाइव बटा साढ़े सत्रह, ये एक परसेंट का वैल्यू हो जाएगा। तो किसका वैल्यू पूछ रहा है, तो विज्ञापन कर तथा शोध एवं विकास पर, विज्ञापन पे पंद्रह, कर पे दस पच्चीस और शोध एवं विज्ञान पे पाँच यानी तीस। अगर तीस परसेंट का वैल्यू निकालना है तो तीस से गुना करेंगे, अगर तीस से गुना करेंगे तो यहाँ कैलकुलेशन जो भी आएगा वो आंसर हो जाएगा। हम एक जीरो और देकर यहाँ पे दोनों दशमलव हटा सकते हैं। अब ये, ये तीन जीरो, जीरो जीरो कट गया, अब तीन से कटेगा, यानी सात पाँच बारह एक तेरह, तीन से नहीं कटेगा। अगर हम पाँच से अगर हम ये तीन रहने देते हैं, ये तीन को रहने देते हैं और पाँच से अगर काटेंगे तो पाँच दूना दस, सॉरी पाँच तिया पंद्रह, पच्चीस पच्चीस पैंतीस बार में कट जाएगा और ये पाँच से उनचास बार में कटेगा। ये सात से सात पंचे पैंतीस और सात सत्ते उनचास, यानी इक्कीस बट्टा पाँच आ गया। और इक्कीस बट्टा पाँच को क्या लिख सकते हैं, four point two five, four point two, sorry four point two. तो इक्कीस बट्टा पाँच यानी फोर पॉइंट टू करोड़ खर्च किया गया। यानी ये सवाल क्या था कि यदि ब्याज का जो खर्च है वो टू पॉइंट फोर फाइव है तो ब्याज पे यहाँ कितना प्रतिशत खर्च किया जा रहा है, ऋणों पर ब्याज, ऋणों पर दिए गए ब्याज, तो ऋणों पर ब्याज दिया गया साढ़े सत्रह, यानी साढ़े सत्रह परसेंट का जो वैल्यू दिया गया वो टू पॉइंट फोर फाइव है। तो एक परसेंट का वैल्यू टू पॉइंट फोर फाइव बटा सत्रह, साढ़े सत्रह निकाल सकते हैं। उसके बाद बोल रहा है कि शोध एवं विकास, विज्ञापन और कर, इस तीनों में मिला के, ये तीनों मिला के तीस परसेंट हो रहा है, तो तीस परसेंट का वैल्यू निकालना था। अब नेक्स्ट आते हैं ऋण पर ब्याज का खर्च, तो ऋण पर ब्याज का खर्च कितना है, साढ़े सत्रह, और परिवहन में हुए खर्च की तुलना में कितने प्रतिशत अधिक है, तो परिवहन में कितना खर्च हुआ है, साढ़े बारह, तो कितना प्रतिशत अधिक है, कितना प्रतिशत अधिक है। बहुत लोग यहाँ पे ना सीधा डायरेक्ट पाँच परसेंट कर देंगे, जो कि गलत आंसर होगा। यहाँ पे पाँच परसेंट अधिक है कितना पे, साढ़े बारह पे, यानी सौ पे पाँच अधिक रहता तब ना हम पाँच परसेंट बोल सकते थे, लेकिन यहाँ पे पाँच परसेंट अधिक है साढ़े बारह पे गुना सौ, यानी ये दशमलव को हम घटाएंगे तो एक जीरो यहाँ पे आएगा, तो बारह अट्ठे छियानवे, एक सौ पच्चीस से ये आठ बार में कट जाएगा, तो आठ पंचे चालीस प्रतिशत अधिक है, यानी इसका जो आंसर होगा वो चालीस प्रतिशत होगा। ठीक है, ये पाँच परसेंट तब बोलते हैं जब ये सौ पे तुलना किया जाती है, यहाँ पे सौ पे तुलना नहीं कर रहे, यहाँ पे हम साढ़े बारह पे तुलना कर रहे हैं, तो इसलिए पाँच अधिक है कितना में, साढ़े बारह में गुने सौ, यानी टोटल चालीस परसेंट अधिक है। इसका जो ऑप्शन होगा वो डी हो जाएगा। तो आज का सेशन यही समाप्त होता है। वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.